हाय फ्रेंड्स, राजेश here. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि miui 13 का जो बीटा बिल्ड है और स्टेबल बिल्ड जो है चाइना के अंदर रिलीज हो चुका है और आप में से काफ़ी लोग जो है miui 13 के APPS जो है अपने miui 12.5 के फ़ोन्स में जो है अप्लाई करना चाहते हैं। तो आज का ये वीडियो उसी के ऊपर है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप miui 13 के काफ़ी सारे जो APPS हैं उनको अपने miui 12.5 का जो Xiaomi का फ़ोन है उसके अंदर रन कर सकते हैं। तो वीडियो को ठीक तरीके से देखिएगा, कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ साथ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। सभी फाइल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप उनको डाउनलोड करके अपने फोन के अंदर जो है miui 13 के काफी सारे APPS जो है रन कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो आप लोगों के माइंड में ये आता है कि हमें जो miui 13 का जो नया कंट्रोल सेंटर है वो कैसे देखने को मिलेगा। तो उसके ऊपर जो है ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको आप चेकआउट कर लीजिएगा कि कैसे जो है आप ये miui 13 का जो कंट्रोल सेंटर है अपने miui 12.5 के फोन्स के अंदर यूज करते हैं। बट उसमें एक प्रॉब्लम है कि अगर आपका फ़ोन जो है android 12 के ऊपर बेस्ड है तो, तो ये काम करेगा, अगर 11 पे है तो मत ट्राई कीजिएगा, आपका फ़ोन बूट लूप पर चला जाएगा। और लाइव वॉलपेपर्स को आप जो नए लाइव वॉलपेपर जो इंट्रोड्यूस किए गए हैं उनको कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो उसके ऊपर भी जो है ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि miui 13 के अंदर जो है काफ़ी सारे जो है नए वॉलपेपर जो है इंट्रोड्यूस किए गए हैं, जिसको आप जाके अपने फ़ोन के अंदर यूज़ कर सकते हैं, जिसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, जैसे कि मोल्टन ग्लास और ये क्रिस्टलाइजेशन के कुछ नए लाइव वॉलपेपर जो है अब आपको आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप miui 13 का जो लॉन्चर है उसको अपने फ़ोन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये हमारे पास Poco F3 GT है, जिसमें हम miui 12.5 को यूज़ कर रहे हैं और लॉन्चर काफ़ी स्मूथ है और काफ़ी परफेक्ट तरीके से आपको काम करता हुआ मिल जाता है। काफ़ी अच्छे एनिमेशन जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इवन रिसेंट टैब्स में देखिए एक आपको एनिमेशन इफेक्ट जो है कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे अब आपको देखने को मिलता है। तो एनिमेशन काफ़ी स्मूथ हुए हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से जो है आप इसको अपने miui 12.5 के फ़ोन्स पे यूज़ कर सकते हैं। तो जो लॉन्चर हम यूज़ कर रहे हैं मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा लॉन्चर है, जिससे आपको पता चल जाए। तो ये देखिए सिस्टम लॉन्चर वर्जन जो हम यूज़ कर रहे हैं 4.2.6.0.4261। इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इस apk फाइल को डाउनलोड करके अपने किसी भी Xiaomi के miui 12.5 के जो फ़ोन है उसके अंदर यूज़ कर सकते हैं और कुछ इस तरीके का इफेक्ट जो है अपने फ़ोन पे पा सकते हैं। काफ़ी अच्छा जो है आपको एनिमेशन इफेक्ट और लॉन्चर काफ़ी पहले स्मूथ हुआ है और काफ़ी अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे काम करता हुआ ये मिल जाता है। तो इस लॉन्चर की apk का फाइल आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। अब नेक्स्ट apk जिसकी हम बात करने वाले हैं वो है गैलरी से रिलेटेड। तो गैलरी की ऐप इन्फो में आपको दिखा देता हूँ जो गैलरी का वर्जन हम यूज़ कर रहे हैं वो है वर्जन 3.4.4.1। ये miui 13 की गैलरी है। इसके साथ आपको गैलरी एडिटर ऐप भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। इस गैलरी के अंदर जो है काफ़ी सारे नए फीचर्स आपको इंट्रोड्यूस किए गए हैं। ये देखिए अगर हम गैलरी में जाएं तो गैलरी में आपको कुछ लेआउट इस तरह का यहाँ पे देखने को मिलता है।
एल्बम सेक्शन में आपको काफ़ी सारे यहाँ पे कैटेगरीज मिल जाती हैं, जैसे स्मार्ट एल्बम्स, माई एल्बम्स, आपको ट्रैश बिन, ट्रैश क्लीनर, ये सारे ऑप्शन तो मिलते ही हैं। आपको रिकमेंडेड में आपको यहाँ पे काफ़ी सारे एडिटर्स वगैरह देखने को मिलते हैं, कम्युनिटी के टैब्स वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। रिसेंट मेमोरीज का ऑप्शन अब आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया दिया है। इवन अब आपको जो है इसके अंदर जो है और भी काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। अगर आप कुछ एडिट करना चाहें तो आप काफ़ी चीज़ों को इसके अंदर अपने फ़ोन के अंदर एडिट भी कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि हम एक फ़ोटो है उसको एडिट पे जाएँ तो आपको अब काफ़ी सारे जो है नए फिल्टर्स जो है अब यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं। काफ़ी बड़ी लिस्ट जो है अब आपको नए फिल्टर्स की यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जिससे fresh, black and white, lit, night, काफ़ी सारे नए फिल्टर जो है अब यहाँ पे इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिए गए हैं। इवन जो स्क्रीनशॉट है उसके अंदर भी आपको जो है अब नए टूल्स जो है ये आपको एडिटिंग के टूल्स यहाँ पे कलरफुल टूल्स जो है यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो इसके लिए आपको एक गैलरी apk को इंस्टॉल करना है और साथ ही साथ जो है गैलरी एडिटर की जो फाइल है वो भी आपको वहीं पे मिल जाएगी। आप उन दोनों apk को इंस्टॉल करके जो miui 13 की जो गैलरी के लेटेस्ट फीचर हैं विद लेटेस्ट फिल्टर्स और नए टूल्स के साथ अब अपने फ़ोन के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं। ये सारे टूल्स अब आपको यहाँ पे अपने फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो इन चीज़ों को भी आप अपने फ़ोन के अंदर अब यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए सिर्फ दो apk files को आपको इंस्टॉल कर लेना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐड कर दिया है। अब काफ़ी लोग जो है अपने फ़ोन के अंदर जो है miui 13 के जो लेटेस्ट सुपर वॉलपेपर्स हैं उनको भी इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो उनके लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, जहां से आपको जो है सुपर वॉलपेपर के इंस्टॉलर भी देखने को मिल जाएगा। और ये सभी के सभी जो सुपर वॉलपेपर्स हैं, पांच सुपर वॉलपेपर्स, इनका apk भी आपको देखने को मिल जाएगा, जिनको आप इंस्टॉल करके इंस्टॉलर के थ्रू आपको छह apk files देखने को मिलेंगी, पांच तो आपको इनके वॉलपेपर्स की देखने को मिलेंगी और एक आपको इंस्टॉलर की apk file मिलेगी, जिसके थ्रू जो है आप सुपर वॉलपेपर्स को अपने फ़ोन में एक्टिवेट कर सकते हैं और कुछ इस तरह का लुक जो है अपने फ़ोन पे आप पा सकते हैं। आप इन सुपर वॉलपेपर्स को अपने किसी भी Xiaomi के miui 12.5 के फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। मे बी कुछ फ़ोन्स में ये काम नहीं करेगा, जैसे कि लो एंड डिवाइसेस होते हैं, जैसे redmi Note 8 या redmi Note 7 Pro, उनके ऊपर मुझे नहीं लगता है ये काम करेगा। बट जो लेटेस्ट जितने भी फ़ोन्स आ रहे हैं जिनके अंदर सुपर वॉलपेपर्स आपको नहीं देखने को मिलते हैं, उनके अंदर ये परफेक्ट तरीके से काम करेंगे। पांच आपको सुपर वॉलपेपर्स के apk देखने को मिलेंगे और एक आपको इंस्टॉलर का apk देखने को मिलेगा। तो उन सभी को आपने इंस्टॉल कर लेना है और ये सभी के सभी जो लेटेस्ट सुपर वॉलपेपर्स हैं उनको आप अपने फ़ोन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो ये सुपर वॉलपेपर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। अगला ऐप जिसकी हम बात करने वाले हैं वो है सिक्योरिटी ऐप। मैं सिक्योरिटी ऐप की जो ऐप इन्फो है वो आपको दिखा देता हूँ। जो वर्जन हम यूज़ कर रहे हैं वो है miui 13 का ऐप 6.0.3। इसके अंदर जो है आपको काफ़ी सारे जो है नए टूल्स आप प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आपको काफ़ी सारे जो है नए टूल्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इवन अगर आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएँ और बैटरी मैनेजर में जाएंगे तो बैटरी में अब आपको यहाँ पे save battery balance and performance mode का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे ऑप्टिमाइज चार्जिंग, ऑटोमेटिक टास्क या शेड्यूल पावर ऑन ऑफ के यहाँ पे बटन मिल जाते हैं। ऊपर आपको टेम्परेचर एंड चार्ज टुडे का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
इवन इसी के थ्रू जो है आपका जो गेम बूस्टर है वो भी अपडेट हो जाएगा, जिसको मैंने अपने मी रिमोट एप्लीकेशन में एक्टिवेट कर रखा है। तो ये देखिए कुछ इस तरीका अब आपको जो इंग्लिश लैंग्वेज में सारे के सारे यहाँ पे टैब्स देखने को मिलेंगे। आपको वॉइस चेंजर, आपको बैलेंस मोड, परफॉर्मेंस मोड, ये सारे के सारे मोड जो है इस सिक्योरिटी ऐप को अपडेट करने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और कुछ इस तरीके का साइड बार जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसको आप टैप करके किसी भी जो है एप्लीकेशन को एज ए फ्लोटिंग विंडो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये देखिए हमने है जो फाइल मैनेजर है उसको ओपन किया था और ये कुछ इस तरीके से अब आपको यहाँ पे देखने को मिला है। तो सिक्योरिटी ऐप को अपडेट करके आप जो है नया गेम बूस्टर, बैटरी मैनेजर में नए ऑप्शंस और नया सिक्योरिटी ऐप जो है अपने फ़ोन में पा सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप अपने फ़ोन का लॉन्चर को अपडेट कर सकते हैं, अपने फ़ोन की गैलरी को अपडेट कर सकते हैं, आप अपने फ़ोन के अंदर जो है सिक्योरिटी ऐप को अपडेट कर लेंगे और उसके बाद जो है आपको काफ़ी सारे जो है नए फीचर्स अपने बैटरी के अंदर, आपको नया गेम बूस्टर और साथ ही साथ गैलरी के अंदर भी आपको काफ़ी सारे नए फीचर्स जो हैं अब इन apk के थ्रू जो है आपको अपने फ़ोन में देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरीके से जो है आप काफ़ी सारे जो है miui 13 के ऐप्स जो है अपने miui 12.5 के फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। सभी के सभी लिंक जो है आपको हमारे टेलीग्राम के चैनल के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐड कर दिए हैं, वहां से आप इन सभी apk फाइल्स को डाउनलोड करके अपने miui 12.5 में miui 13 के फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल के सपोर्ट एंड मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.